नमस्कार, आज की बड़ी खबरों के साथ मैं हूं संजना सिंह और आज के news bulletin में आप देखेंगे gyanvapi समेत यूपी की पंद्रह बड़ी खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने दुष्कर्म के झूठे मामलों को देखते हुए एक अहम टिप्पणी की है। कोर्ट ने कहा कि यदि शारीरिक संबंध का अनुभव रखने वाली विवाहिता विरोध नहीं करती है तो ये नहीं कहा जा सकता कि किसी पुरुष के साथ संबंध उसकी इच्छा के विरुद्ध है। rahul gandhi ने लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान बीजेपी सांसदों को फ्लाइंग किस दिया। इस पर smriti irani ने rahul gandhi पर निशाना साधा और कहा कि सिर्फ एक महिला विरोधी व्यक्ति ही संसद में महिला सांसदों को फ्लाइंग किस दे सकता है। वाराणसी में महिला नायब तहसीलदार ने सरेआम एक लड़की को थप्पड़ जड़ दिया। इसका वीडियो सामने आया है। इसमें दिख रहा है कि लड़की और नायब तहसीलदार प्राची केसरवानी के बीच कहासुनी हो रही है। gyanvapi में एएसआई सर्वे पर रोक के लिए मुस्लिम पक्ष ने जिला कोर्ट में याचिका दाखिल की है। इसमें पांच तकनीकी पॉइंट्स को आधार बनाते हुए सर्वे पर रोक लगाने की मांग की गई है। फिलहाल कोर्ट ने याचिका स्वीकार कर ली है। पीसीएस अफसर jyoti maurya और उनके पति आलोक मौर्य अचानक प्रयागराज पहुंचे। वो सीधे जांच अधिकारी के दफ्तर गए। इस मामले में जांच अधिकारी ने कहा कि दोनों आए जरूर थे, लेकिन ये उनकी ऑफिशियल विजिट थी। अभी हमने पूछताछ के लिए नोटिस नहीं जारी किया है। बसपा प्रमुख mayawati ने यूपी समेत देश भर में जातीय जनगणना कराए जाने की मांग की है। रूस से भारत घूमने आई यूना ओलिया को गाय की सेवा करने वाले राजकरण से प्यार हो गया। दोनों ने एक साथ रहने का फैसला किया है। तीन महीने पहले उन्होंने दिल्ली में शादी की थी। मेरठ में मंगलवार रात मस्जिद के बाहर जासूस समझकर मुस्लिम युवकों ने दो हिंदू युवकों की पिटाई कर दी। हिंदू युवक अपने दोस्त के साथ फूड डिलीवर करने जा रहा था। यौन शोषण मामले में बीजेपी सांसद और डब्ल्यूएफआई के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण सिंह के खिलाफ आरोप तय करने के मामले पर बुधवार को सुनवाई पूरी हुई। इस दौरान बृजभूषण सिंह भी दिल्ली की रोज एवेन्यू कोर्ट में उपस्थित रहे। लखनऊ में सीएम योगी ने मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम का शुभारंभ किया। ये कार्यक्रम आगामी पंद्रह अगस्त तक मनाया जाएगा। काशी विश्वनाथ में अब ऑनलाइन रुद्राभिषेक होगा। मात्र सात सौ रुपए में मंदिर प्रशासन ने ऑनलाइन रुद्राभिषेक कराने की व्यवस्था की शुरुआत की है। dimple yadav ने लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान थाली की कीमत पांच सौ रुपए बताई। लोग उनके वीडियो को सोशल मीडिया पर जमकर शेयर कर रहे हैं। वरुण गांधी ने अब योगी सरकार की पुलिस के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। उन्होंने यूपी के डीजीपी को लेटर लिखा और उसमें बरेली के पुलिस पर कई संगीन आरोप लगाए हैं। मैनपुरी में एक पिता ने कहा सुनी के बाद अपने बेटे की गोली मारकर हत्या कर दी। गोली बेटे की गर्दन पर लगी, जिससे उसकी मौत हो गई। वाराणसी में एक करोड़ चालीस लाख रुपए की डकैती के मामले में मुख्य आरोपी अजीत मिश्रा को कोर्ट ने एक दिन के पुलिस रिमांड पर देने का आदेश दे दिया है। नौ अगस्त के न्यूज ब्रीफ में इतना ही। फिर मिलते हैं अगले दिन की नई खबरों के साथ। धन्यवाद।